हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सबका मेरे चैनल में। फ्रेंड्स, ना शब्द एक शब्द है ना। अगर आपने ना बोलना सीख लिया, हर समय हर जगह पे आप ना बोलना सीख लिया है तो आप एक सक्सेसफुल इंसान बन जाएंगे। ना बोलना बहुत ज़रूरी है। कुछ ऐसे समय, कुछ ऐसा जगह होता है जहाँ ना बोलना चाहिए और ना बोलना बहुत ज़रूरी होता है। आप सिर्फ एक ना बोलना सीख के अपने लाइफ को बेस्ट बना सकते हैं। कैसे, इस video में आज इसी टॉपिक पे बातचीत करेंगे। video अच्छी लगी फ्रेंड्स तो मेरे चैनल को subscribe कर लीजिएगा, बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे video की नई नोटिफिकेशन ईजिली मिल जाए। फ्रेंड्स, ना एक शब्द है, इतनी ताकत है इस शब्द में, इतनी ताकत है इस ना शब्द में, सब कुछ बदल देता है। एक मिनट में हर चीज़ बदल जाएगा सिर्फ ना कहने से। और ना कहना कुछ जगह पे हर इंसान के लिए बहुत ज़रूरी होता है। अगर हम ना कहें तो हमारा लाइफ बहुत अच्छा, बहुत हैप्पी बन सकता है। लेडीज हो या जेंट्स, हर समय हर किसी के लिए अवेलेबल नहीं होकर आप ना बोलना सीखिए। अगर आपने ना बोलना सीख लिया तो आप अपने लिए टाइम निकाल पाओगे। फ्रेंड्स, जब तक आप ना बोलना नहीं शुरू करेंगे आप अपने लिए टाइम कभी नहीं निकाल पाएंगे। जिस दिन आप ना बोलना शुरू कर दिए आप अपने लिए बहुत टाइम निकाल पाएंगे। आप ये पहचान पाएंगे हमारे अंदर खूबियाँ क्या है और कमियाँ क्या हैं। जब ये दो चीज़ हम अपने अंदर की पहचान लेते हैं, हमारे अंदर अच्छाई क्या है और बुराई क्या है, हम बहुत सक्सेसफुल इंसान बन सकते हैं। लेकिन हम लोग करते क्या हैं कि पहचानना ही नहीं चाहते हमारे अंदर है क्या। मान लीजिए अगर हम पहचान लिए कि हमारे अंदर जो अच्छी आदत है उसे हम डेवलप करेंगे, और जो पहचान लिए कि हमारे अंदर ये गंदी आदत है, बुरी आदत है, उसे हम सुधार पाएंगे। तो कब करेंगे? जब हमको अपने लिए टाइम होगा। वो टाइम कब होगा? जब हम हर समय हर जगह पे सबके लिए अवेलेबल नहीं होकर अपने लिए टाइम निकालेंगे, ना बोलना सीखेंगे। फ्रेंड्स, ना बोलने का तीन तरीका है। तीन तरीका से हम ना बोल सकते हैं। इसमें पहला तरीका तो है हम सिंपल से बोल दें नहीं, मैं नहीं कर सकती या मैं नहीं कर सकता हूँ। सिंपल से आप किसी को मना कर दीजिए, एक मिनट के लिए आप बुरे बनेंगे, लेकिन आपको अपने लिए टाइम होगा। दूसरा तरीका है ना बोलने का, नहीं मैं नहीं कर सकता हूँ क्योंकि मैं अभी अपना काम कर रहा हूँ, जब मेरे पास अपने काम से टाइम बचेगा तब मैं करूँगा।
तो ये दूसरा तरीका थोड़ा सा कड़वा लगेगा सुनने वाले को, लेकिन अगर ये आप बोलना सीख गए तो आप अपने लाइफ को बेस्ट बना सकते हैं, आप अपने लिए टाइम निकाल सकते हैं, दुनिया के झंझटों से दूर रह सकते हैं। तीसरा ना बोलने का तरीका मोस्ट इम्पॉर्टेंट तरीका है, नहीं मैं करना ही नहीं चाहता, अपनी लाइफ में ये काम कभी करना ही नहीं चाहता हूँ मैं। सिंपल, बिल्कुल मना कीजिए, मैं ये काम करना ही नहीं चाहता। ये बहुत ही कड़वा शब्द है, लेकिन इस तरीके से बोलने में आपकी लाइफ बेस्ट बन जाएगी। आप बहुत से गलत चीज़ों से, उलझनों से अपने आप को दूर पर कर पाओगे। आप लोग को एक एग्जाम्पल के द्वारा समझाती हूँ। मान लीजिए आपका कोई दोस्त है, आप हर समय उसके साथ रह रहे हैं, आप जॉब कर रहे हैं ऑफिस में, कहीं भी वो आपके साथ रह रहा है, और वो इंसान गलत काम करता है, जैसे कि ड्रिंक करता है, सिगरेट पीता है, और आपको उसके साथ रहना मजबूरी है क्योंकि आप जॉब कर रहे हो तो ऑब्वियसली एक ऑफिस में कर रहे हो तो छोड़ नहीं सकते हैं। आप हर समय उसके साथ हो, आपके साथ रहते हुए वो ड्रिंक कर रहा है, सिगरेट पी रहा है और आपको भी फोर्स कर रहा है, अरे यार पी ले, एक दिन पीने से क्या हो जाएगा, कौन तेरी फैमिली देखने आ रहा है यहाँ पे, तुम पी रहे हो, एक दिन पी ले यार, कल से नहीं पीना। और आप उसकी बातों को मना नहीं कर पाएँ, आप ना नहीं कह पाएँ, और उसके फोर्स करने की वजह से आप नहीं चाहते हुए भी आपने ड्रिंक किया, नहीं चाहते हुए भी आपने सिगरेट पिया। उस समय अगर आप एक छोटा सा शब्द है ये ना, अगर आप ना बोल देते तो आप वो काम नहीं करते, आप गलत चीज़ों की आदतों में नहीं पड़ते। और गलत आदतें ऐसी है फ्रेंड्स कि ये संगति से ही बदलता है। अगर हम कितने भी अच्छे हों लेकिन हम बुरी संगति में रह रहे हैं तो हमारा आदत अपने आप बदल जाएगा, हम अच्छे से ख़राब बदलते हमें देर नहीं होगी। फ्रेंड्स, तो ये छोटा सा शब्द है जो ना, अगर आप ये कुछ जगहों पे बोलेंगे जहाँ ज़रूरी है, आप इस पे अड़े रहेंगे, नहीं मैं नहीं करना चाहता, अपनी लाइफ में कभी नहीं करना चाहता, तो आपकी लाइफ बहुत अच्छी बन जाएगी, बहुत अच्छी, और आप ये बुरी आदतें से भी दूर हो जाओगे। इंसान वो नहीं जो अकेले रहे, इंसान वो है जो हर समय हर जगह पे अच्छे बुरे लोगों के साथ रहकर भी अच्छा बने। कुछ इम्पॉसिबल नहीं होता है, अगर हम चाहें तो सब कुछ पॉसिबल हो सकता है। तो इस ना शब्द में फ्रेंड्स इतनी ताकत है। मान लिए आप हाउसवाइफ ही हो, हर समय हर जगह हर किसी के लिए अवेलेबल क्यों रहना है? कुछ जगह पे ना बोलना भी सीखिए और ना बोलना सीखकर आप अपने लिए टाइम निकालिए। थोड़ा सा कड़वा लगेगा सुनने वालों को, लेकिन आप अपने आप को पहचानेंगी, अपने आप के लिए आप टाइम निकाल पाएंगी। हर समय हर जगह पे हर किसी के लिए अवेलेबल रहकर आप अपना रिस्पेक्ट भी खोती हैं, अपना वैल्यू भी खोती हैं और आपको अपने लिए टाइम भी नहीं मिलता। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि अगर हम housewife हैं, हमारा फैमिली मेम्बर ही क्यों ना हो, तो हर जगह मैं उसके लिए अवेलेबल रहूँ। नहीं, कुछ जगह ऐसा है जहाँ आप मना कीजिए, मना करना ज़रूरी है, ना कहना ज़रूरी है, और उस जगह पे आप ना कह के अपने लिए टाइम निकालिए, उस टाइम को सदुपयोग कीजिए। आप अपने आप को डेवलप करने में, अपने आप को पहचानने में कि आपके अंदर खूबियाँ क्या हैं, आप क्या करना चाहती हैं। हर इंसान के अंदर कुछ ना कुछ खूबियाँ होती है और कुछ कमियाँ भी होती हैं, तो वो खूबियों और कमियों को आप कब पहचानिएगा? जब आपको अपने लिए टाइम मिलेगा। तो फ्रेंड्स, आप मेल हो या फीमेल हो, हर समय हर जगह पे हर किसी के साथ अवेलेबल नहीं होकर, उसका साथ नहीं देकर कुछ जगह पे ना बोलना ज़रूरी होता है और ना बोलना सीखिए। चाहे किसी को अच्छा लगे या बुरा लगे, आप ना बोलना सीखिए, ना बोलना ज़रूरी होता है। तो सो प्लीज़ आप लोग ना बोलना ज़रूर सीखिए अपने लाइफ को बेस्ट बनाने के लिए। आज की हमारी बातचीत यहीं तक थी। I hope आप लोग को अच्छा लगा होगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिएगा। ऐसे ही अच्छी बातों के साथ फिर मिलेंगे। Bye bye.